हलो दोस्तो एजुकेशन काड़ा चैनल में आप सब लोगा श्वागत है और जिन साथियों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाएं और अधिक्स अधिक्स सेयर करें और देखते रहें में एजुकेशन काड़ा ले टस रिइड लेट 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 अंश्तुन बेलने जल्दी करें यानि जल्दी करना ले लेट स्घरी देखते हैं there are two boys they are talking together let's see what happened in this chapter Ravi and Ali are going to school it's 15 minutes to 8 by Ravi's watch the school bell rings at 8 o'clock Ravi and Ali are going to school Ravi और Ali ये दोनों बच्चे हैं जो इस्कूल जा रहे हैं it is 15 minutes to 8 by Ravi's watch it is 15 minutes to 8 याने 15 15 minutes बच्चे हैं आठ बजने के लिए 15 minutes कम है और रवी के घड़ी में अभी पौने आठ बजे हैं the school bell rings at 8 o'clock the school bell school की घंटी रिंग जाने होता है बजना school की घंटी बजती है कब बचती है 8 o'clock at 8 o'clock समय के पहले at preposition लगता है इसलिए यहाँ पर 8 लगा हुआ है at 8 o'clock याने 8 बजे जो है school की घंटी लगती है और अभी कितना समय हुआ है it is 15 minutes to 8 याने 8 बजने में 15 minutes कम है जिसको हम क्या बोलता है पहुने 8 बजे है quarter to 8 भी हम बोल सकता है इसको देखो रवी बोलता है it's 15 minutes to 8 फंदर मिनट पहले 8 बजने में 5 मिनट पहले पहले तक जो है school पहुचना है come let's rush to school लोग बोलता है चलो हम दोडते हैं जल्दी करते हैं ताकि हम school 5 मिनट पहले पहुच जाए अली और रवी run to school और वो दोनों दोडने लग जाते है अली good we are in time अली क्या बोलता है good अच्छा we are in time हम जो है in time है in time का मतलब होता है समय के पहले पहुच जाना समय पर या उससे पहले पहुच जाना को क्या बोलता है in time पांच मिनट पहले वो पहुच गए यह दी कोई बोलता है in a good time, in a good time का मतलब होता है समय से परियाप्त पहले पहुंच जाना और एक होता है on time, we are on time यह दी कोई बोलता है, इसका मतलब है कि वो समय पर exact time पर ना तो पहले ना बाद में exact जतने समय उसको बुलाया गया, उसी समय यह वहां पहुंचता है या कोई पहुंचते हैं या हम स्वैम पहुंचते हैं तो हम क्या बोलेंगे I am on time, on time है एकदम right time पर उसी समय न पहले न बाद में, पहले आ गए हैं in time, बहुत पहले आ गए हैं, तो क्या बोलेंगे we are in good time, बहुत पहले हम आ गए हैं, ठीक है after three hours, तीन घंटों के बाद, अली, it is recess now, अली कहता है कि अभी जो है, recess हुआ है, जो school में हम पढ़ाई करते हैं, उसके बाद जो छुट्टी मिलता है, अवकास, जो लगो अवकास होता है, उसको क्या बोलते हैं, recess, recess, कई रोग बोलते हैं, recess, recess करके हैं, recess जो हिंदी सब्द नहीं है, इंग्लिस है, it is recess now, अभी जो है, अवकास है, रवी, रवी बोलता है, अली, I am very hungry, मैं बहुत भूखा हूं, hungry यहने, भूखा, very यहने, बहुत, I am very hungry, मैं भूखा हूं, I got up late today, क्योंकि, आज मैं कैसा उठा, late उठा, I got up late, late यहने, देर से, today यहने, आज, तुमारो यहने, आने वाला कल, yesterday यहने, बीता हुगा कल, तो today, आज मैं बहुत लेट से उठा, I had no breakfast, और मैंने आज तो अपना breakfast भी नहीं किया है, नास्ता भी नहीं किया है, I didn't have time even for a bath, और मैं तो इतने देर से उठा, कि I didn't have time even for a bath, नहने के लिए भी मेरे को समय नहीं मिला, that makes me unhappy, जिसके कारण मैं कैसा हूं, unhappy हूं, आज मुझको अच्छा ही लग रहा है, मैं खुश नहीं हूं, तो अली बोलता है, I got up early, मैं जल्दी उठा, I had a bath, मैंने इसनान भी किया, I had breakfast, मैंने अपना breakfast नास्ता भी किया, I always get up early, always यहने हमेशा, get up यहने उठना, मैं हमेशा जल्दी उठता हूं, early यहने, जल्दी, early का opposite क्या है, late, I always get up early, मैं हमेशा जल्दी उठता हूं, get up early like me, and you will be happy, तुम भी क्या करो, get up early like me, मेरी तरह जल्दी उठो, and you will be happy, तब ही तुम क्या होगे, happy होगे, खुश होगे, तो बच्चों, आप लोगों को भी का करना चाहिए, to get up early, जल्दी उठना चाहिए, and to go bed in time, समय पर जो है, सोना भी चाहिए, and do your all works in time, अपना काम जो है, समय पर करना चाहिए, तो इस प्रकार यह लेक्षन कतम होता है, यदि वीडियो आप लोगों को पिसंद आया हो, तो लाइक करें, सेयर करें, और जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल एजुकेशन काड़ा को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, देखते रहें, एजुकेशन काड़ा चैनल धन्यवाद,